Hello guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं nifty banknifty के ऊपर। नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए मेरे क्या व्यूज़ रहेंगे, नेक्स्ट एक्सपायरी के लिए और आने वाले वीक के लिए banknifty और nifty का मोमेंटम क्या रह सकता है, ऑप्शंस के अंदर कौन सा ट्रेड बाय करें, इन सब के ऊपर हम लोग आज इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, मेरे चैनल के ऊपर भी अभी फर्स्ट टाइम आए हैं, उनको मैं बताना चाहूँगी, मैं इस चैनल पर nifty, banknifty, फिन nifty के लिए ऑप्शंस के ऊपर एनालिसिस वीडियोस बनाती हूँ। ऑप्शंस के अंदर क्या बाय करना चाहिए, कौन सा मोमेंटम सही रहेगा एंटर करने के लिए ऑप्शंस में, इन सब के ऊपर हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन भी करते हैं। और इसके साथ-साथ आपको यहाँ पर एजुकेशनल वीडियोस भी मिलते हैं। अभी देखिए, अ, अगर आपको ऑप्शंस या फिर इंट्राडे ट्रेडिंग करनी है तो आपको बहुत सारी चीज़ों का नॉलेज होना ज़रूरी होता है, जैसे कि सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल कैसे ड्रॉ करते हैं, इंडिकेटर्स कौन से यूज़ करने होते हैं, option chain analysis, technical analysis. तो इन सारी चीज़ों के ऊपर आपको मेरे चैनल के ऊपर ऑलरेडी भी वीडियोस मिल जाएंगे और आगे भी मिलते रहेंगे। तो इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर देना ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। और अगर पब्लिक टेलीग्राम चैनल के ऊपर मुझे फॉलो नहीं किया है तो अभी ज्वाइन कर लो, क्योंकि ये फ्री चैनल है। यहाँ पर ज्वाइन करने के फ़ायदे ये है कि लाइव मार्केट में बहुत सारी चीज़ें होती है जो तुरंत अपडेट होना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। अगर वो आपको तुरंत नहीं मिलती है तो आपको इंट्राडे ट्रेडिंग में ऑप्शंस के अंदर स्पेशली बहुत ज़्यादा जो है वो नुकसान हो सकता है, क्योंकि अगर मोमेंटम सही नहीं है और आप अगर ऑप्शंस लेकर बैठे हो, अगर रेंज बाउंड मार्केट है तो आपको ये मेंशन करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि रेंज बाउंड है अभी मार्केट, अभी ऑप्शन से दूर रहिएगा, अदरवाइज प्रीमियम मीटिंग होगा। तो इसमें क्या है, अगर वीडियो बनाकर डालते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, अपलोडिंग, एडिटिंग वगैरह वगैरह। तो अगर, अ, टेलीग्राम पे अगर आप मुझे ज्वाइन करते हैं तो आपको वो सारी चीज़ें लाइव मार्केट में तुरंत ही मैसेज थ्रू मिल जाएगी। सो इसलिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मौजूद है टेलीग्राम चैनल की, उसके थ्रू आप डायरेक्टली ज्वाइन हो सकते हैं। अभी स्टार्ट कर लेते हैं banknifty का एनालिसिस। तो banknifty की क्लोजिंग आई है 44,584 के पास। तो पिछले कितने सेशन से आप देख सकते हैं, 1 2 3 4 5 6, 6 सेशन से हमें nifty बैंक जो है वो रेंज बाउंड ही दिख रहा है। यहाँ तक कि एक्सपायरी भी इतनी बढ़िया नहीं थी। जो पिछले दो वेनसडे पे एक्सपायरी थी वो एक्सपायरी मूवमेंट हमें अभी मिसिंग लगा और nifty बैंक जो है वो स्टक होता हुआ दिखाई दिया है।
तो अभी यहाँ से करे तो क्या करे, क्या आगे भी मार्केट यही रहेगा? तो छः दिन तो हो चुके हैं मार्केट को और मार्केट स्टक है, bank nifty स्टक है, कुछ ऑप्शंस के अंदर फायदा नहीं हो रहा है। अभी करे क्या, क्योंकि आप देख सकते हैं रेंज तीन ये कैंडल्स, तीन ये कैंडल्स। तो अभी यहाँ पर जो है वो bank nifty के लिए एक मेक और ब्रेक लेवल है। कौन सा वो लेवल है ये हम लोग आगे देखेंगे। फिलहाल की अगर मैं कैंडल स्टिक पैटर्न की बात करूँ तो बहुत ही ज़्यादा रेंज बाउंड मार्केट यहाँ पर दिखाई दे रहा है। यहाँ से अपसाइड के मोमेंटम के लिए bank nifty को 45,000 के ऊपर सस्टेन होना होगा, डाउन साइड के मोमेंटम के लिए 44,000 के नीचे सस्टेन होना होगा। अभी bank nifty क्या कर रहा है, अभी bank nifty 200, 300, 400 पॉइंट्स के रेंज में घूम रहा है। और अगर सी का अगर हम लोग देख रहे हैं कि सपोर्ट से बाइंग आ रही है और जो प्राइस है वो 300-400 पॉइंट्स ऊपर जा रही है, लेकिन सी का प्राइस नहीं बढ़ रहा है। ये मैंने कल भी मेंशन किया था कि सी का प्राइस जो प्रीमियम ग्रुप के अंदर है उनको मैंने ये मेंशन किया था कि अगर 350 के सपोर्ट से bank nifty 600 तक जा रहा है तो सी के अंदर हमें एटलीस्ट 70-80 पॉइंट्स का प्रॉफिट जो है वो होना चाहिए, लेकिन वो नहीं हो पा रहा है क्योंकि मार्केट के अंदर ट्रैप है। यहाँ पर राइटर्स जो बैठे हुए हैं वो ऑप्शन बायर्स का प्रॉफिट होने नहीं दे रहे हैं। क्यों? ये जो इतना बढ़िया मोमेंटम था, ये तो पहले अपसाइड के लिए था जिसमें सी के अंदर प्रॉफिट बना लिया, यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली, यहाँ से हमें पी के अंदर प्रॉफिट मिल गया। अभी क्या, अभी इतना ज़्यादा प्रॉफिट होने के बाद थोड़ा बहुत तो राइटर्स यहाँ पर बायर्स का पैसा खाएंगे ही ना, तो वही हो रहा है फिलहाल मार्केट के अंदर। तो हमें करना क्या है इस मार्केट के अंदर, देखिए जब मोमेंटम अच्छा रहता है तब हम लोग को जो डेली हमारा प्रॉफिट टारगेट है उससे बहुत ज़्यादा मिल जाता है। मतलब पाँच छः दिन का प्रॉफिट हमें अगर एक दिन में मिल रहा है एक उस मोमेंटम में, तो हमें बाकी के जो पाँच छः दिन है उसमें थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट बुक करना है। वही हमें सेम सिचुएशन यहाँ पर भी अप्लाई करनी है। जिन्होंने भी ये मोमेंटम में अच्छा खासा प्रॉफिट बनाया था उनको अभी क्या करना है, ये वाले मोमेंटम में 10 से 20 पॉइंट्स लेकर निकल जाना है या फिर ट्रेडिंग ही नहीं करनी है। जो सेफ ट्रेडर्स है, जो रिस्क ले सकते हैं वो कर सकते हैं ट्रेडिंग, क्योंकि अगर हम लोग तो देखें कि अगर ये जो रेंज बाउंड ट्रेड है छः सेशन से, अगर एक दिन भी अगर हम लोग सोच रहे हैं कि कल भी रेंज बाउंड होगा, लेकिन उसी टाइम पे अगर अच्छा खासा मोमेंटम मिला तो फिर उस ऑप्शन का प्राइस तो जैकपॉट हो जाएगा। तो ऐसे जो रिस्क ले सकते हैं जिनको एसएल हिट होने के बाद भी कुछ फ़र्क ना पड़े, वो लोग रिस्क ले सकते हैं। लेकिन जिन्होंने अच्छा खासा प्रॉफिट ऑलरेडी बुक किया है, जो सेफ प्लेयर्स है, जिनको ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है, वो यहाँ पर इस मार्केट के अंदर अवॉइड कर सकते हैं या फिर 10 से 20 पॉइंट्स लेकर निकल जा सकते हैं। तो ये मेरी आपको एक सजेशन रहेगी कि आप ऐसे भी कर सकते हैं। ज़्यादा एवरीडे प्रॉफिट जो हमने सोचा है उतना ही होगा share market के अंदर, ये हमारे हाथ में नहीं है, लेकिन जितना प्रॉफिट होगा वो हमारे लॉस से क-, मतलब लॉस हमें ज़्यादा नहीं होगा, ये हमें ध्यान में रखना है। अगर हमें प्रॉफिट डेली का ज़्यादा हो रहा है तो नेक्स्ट डे हमें वो लॉस नहीं करना है, क्योंकि कब क्या का हो, क्या होता है कि अगर हमने पिछले दिन प्रॉफिट अच्छा खासा बना लिया, किसी का पाँच हज़ार का टारगेट है डेली का और उसने उस दिन बीस हज़ार रुपये प्रॉफिट कर लिया, तो लालच ये आ जाती है कि कल भी मैं बीस हज़ार या फिर तीस हज़ार का प्रॉफिट लेकर ही निकलूंगा। लेकिन नेक्स्ट डे मार्केट अपोजिट हो जाता है, जो बीस हज़ार कल हमने कमाए थे वो नेक्स्ट डे पचास हज़ार का लॉस करके गवा देते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको नहीं करनी है, ये ध्यान में रखना। ये मेरा जस्ट सजेशन था आप सबके लिए। बाकी आप तो वैसे भी अपना जो ट्रेड है वो अपने हिसाब से लोगे और जो अपना रिस्क मैनेजमेंट है वो आप अच्छे तरह से करोगे, क्योंकि share market के अंदर रिस्क मैनेजमेंट करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज़ आप अपना मेहनत का पैसा भी यहाँ पर गंवा सकते हैं। सो, अभी कॉल साइड में देखिए bank nifty के सबसे ज़्यादा जो ओपन इंटरेस्ट है वन लाख सेवेंटी का फोर्टी फाइव थाउजेंड के ऊपर, और कॉल साइड में कॉल राइटिंग की बात करें तो कॉल राइटिंग सबसे ज़्यादा हुई है फिफ्टी सेवन थाउजेंड की फोर्टी फाइव थाउजेंड। तो अभी यहाँ पर देखिए फोर्टी फाइव थाउजेंड ही हडल है। मैंने आपको जैसे अभी स्टार्टिंग में कहा कि अप साइड के लिए, मोमेंटम के लिए, सी साइड के जाने के लिए आपको फोर्टी फाइव थाउजेंड का वेट करना होगा ब्रेक होने का। अगर फोर्टी फाइव थाउजेंड ब्रेक होता है तो bank nifty हमें यहाँ से एक अच्छा खासा फिर से अप साइड के लिए मोमेंटम दिखाएगा। और डाउन साइड की बात करें तो डाउन साइड की जो सपोर्ट लेवल है वो कहाँ पर बनी हुई है, सबसे ज़्यादा जो ओपन इंटरेस्ट वन लाख सिक्सटी सेवन का फोर्टी फोर फाइव हंड्रेड के ऊपर है, फोर्टी फोर थाउजेंड के ऊपर एक लाख का ओपन इंटरेस्ट है। सबसे ज़्यादा जो पुट राइटिंग है वो हमें फाइव हंड्रेड के ऊपर दिख रही है। तो अगर मंडे की बात करूँ मैं तो forty four thousand five hundred Monday के लिए इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा। फोर्टी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड से नीचे अगर bank nifty फिसल जाता है तो यहाँ से bank nifty फॉल ही दिखाएगा और ज़्यादातर डाउन साइड का मोमेंटम ही दिखाएगा। अपसाइड के लिए एटलीस्ट फोर्टी फाइव थाउजेंड के ऊपर जाने का वेट कीजिएगा। अगर आप forty four eight hundred seven hundred के पास भी जाते हैं और फिर bank nifty अटक जाता है तो यहाँ से एक फॉल होगा towards forty four three hundred and three fifty again. और यहाँ से हमने देखा है कि सपोर्ट के पास एक बाइंग आ रही है और मार्केट उतना गिर नहीं रहा है, तो हमें मंडे को ये ध्यान रखना है कि हम लोग अग्रेसिव बाइंग यहाँ पर नहीं करेंगे सी और पी के अंदर। तो अभी देखिए bank nifty के लिए इंपॉर्टेंट लेवल कौन सा है।
44,400। ये मेक और ब्रेक लेवल है। अगर bank Nifty 44,400 से नीचे फिसल जाता है एक और सेशन में, इंट्राडे में भी, और 15 मिनट से ज़्यादा इससे नीचे रहता है तो डेफिनेटली 44,000 तो टेस्ट होगा ही। इससे इसके साथ साथ 43,350 भी टेस्ट होगा। और जैसे मैंने आपको कहा है कि ये येलो जोन यहाँ तक फिर bank Nifty जाने के चांसेस पूरे पूरे बने हुए हैं। लेकिन अगर bank Nifty ने पिछ नेक्स्ट वन और टू सेशंस में 44,400 इंट्राडे में भी नहीं तोड़ा तो यहाँ से बुल्स कम बैक करेंगे और bank Nifty जो है वो 45,000 से तो ऊपर जाएगा ही जाएगा, 45,500 और 46,000 तक भी जाता हुआ हमें दिखाई दे सकता है। तो मेक और ब्रेक लेवल है 44,400, इसके ऊपर ध्यान रखिएगा मंडे के लिए या फिर आगे आने वाले सेशंस में अगर 400 होल्ड होता है bank Nifty definitely come back करेगा ही करेगा। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, जो लेवल्स बताए हैं अपने चार्ट के ऊपर मार्क कीजिएगा ताकि आपको नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में हेल्पफुल हो सके। तो nifty बैंक की तो हमने बात कर ली है, nifty 50 के ऊपर अभी बात कर लेते हैं। तो nifty की क्लोजिंग मिली है 19,638 के पास। तो nifty ने भी पिछला लो जो है वो होल्ड रखा हुआ है, 19,488 का लो जो है वो nifty ने होल्ड रखा है और यहाँ तक कि क्लोजिंग बेसिस के ऊपर 19,500 एंड 600 के ऊपर सस्टेन हुआ है। लेकिन अभी भी अगर मैं देखूँ तो nifty के लिए ये जो कैंडल है इसका जो तोड़ है वो यहाँ पर होना इम्पोर्टेंट है। अगर nifty 19,700 750 के ऊपर एक अच्छी खासी बुल्स कैंडल बना देता है इस कैंडल के ऊपर, तो एक कमबैक रैली हमें nifty ज़रूर दिखाएगा। और यहाँ से अगर मैं देखूँ तो ये पिछला जो लो है ये जब तक होल्ड हो रहा है nifty के अंदर ज़्यादा गिरावट नहीं होगी, लेकिन अगर nifty ने ये लो तोड़ दिया तो यहाँ से nifty फॉल दिखाएगा 19,200। तो nifty का ऑप्शन चेन डेटा अगर हम लोग देखें, सो, अभी मेरे सामने nifty का ऑप्शन चेन डेटा है। तो नेक्स्ट एक्सपायरी जो है वो nifty की थर्सडे को होगी और bank Nifty की वेनसडे को होगी। तो यहाँ पर देखिए nifty की बात करें तो सबसे ज़्यादा जो ओपन इंटरेस्ट है वन लाख सेवेंटी थ्री का है, जो कि है नाइनटीन एट हंड्रेड के ऊपर। इसके साथ साथ कॉल राइटिंग की बात करें तो sixty three thousand, fifty five thousand, nineteen eight hundred and twenty thousand two hundred के ऊपर हमें कॉल राइटिंग जो है वो दिखाई दे रही है। यहाँ से अगर मैं देखूँ तो अपसाइड के लिए अगर nifty कल मंडे को यानी कि नाइनटीन सिक्स हंड्रेड भी होल्ड रखता है तो यहाँ से nifty जो है वो हमें 19,800 की तरफ की रैली जो है वो दिखाएगा। और 800 के पास एक रेजिस्टेंस होने की वजह से यहाँ पर अपना प्रॉफिट बुक कर लेना, यहाँ से एक फॉल बैक nifty ज़रूर दिखाएगा दिखाएगा। तो बेसिकली यहाँ पर मार्केट का सिचुएशन जो है वो है बाय ऑन डिप्स की स्ट्रैटेजी यहाँ पर बुल्स जो है वो अपना रहे हैं। एक फॉल देखने के बाद वहाँ से एक तुरंत बाइंग आ रही है जो हमें मार्केट को जो है वो ऊपर की तरफ खींच रही है। तो सपोर्ट के पास ज़्यादातर आप अपना प्रॉफिट बुक कर लीजिएगा और यहाँ तक कि रेजिस्टेंस आने के बाद भी अपना प्रॉफिट बुक कर लीजिएगा, क्योंकि मार्केट कहीं पर भी अटक कर फिर एक बड़ा फॉल दिखाएगा। जैसे कि वो कैंडल nifty ने ये वाली बनाई हुई है एक बड़े फॉल की, 19750 से कहाँ तक गिरा था, 19480 तक nifty जो है वो हमें गिरता हुआ दिखाई दिया था। तो एक और ऐसी कैंडल भी बन सकती है, तो इसके लिए टाइम टाइम पर प्रॉफिट बुक कर लेना। ज़्यादा अग्रेसिव यहाँ पर मार्केट के अंदर, इस मार्केट के अंदर होना सही नहीं रहेगा। पुट साइड में देखिए तो पुट साइड में one lakh forty two, one lakh twenty nine का ओपन इंटरेस्ट है और पुट राइटिंग की बात करें 75,000 की पुट राइटिंग हुई है 19,600 के ऊपर। तो मंडे के लिए nifty के लिए 19,600 का लेवल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर 19,600 nifty होल्ड रखता है तो बुल्स एक कमबैक कर सकते हैं अपसाइड के लिए 19,800 और उसके बाद में 20,000 तक क्लाइंब हो सकता है। तो nifty के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स यहाँ से 19,590 का लेवल, अगर nifty इस लेवल को तोड़कर इससे नीचे 5 से 10 मिनट के लिए ट्रेडिंग करता है तो डाउन साइड के लिए एक फॉल होगा टुवर्ड्स 19,550 एंड 19,510। अगर nifty 590 के ऊपर सस्टेन हो जाता है और यहाँ तक कि 19,650 और 660 के तरफ अपनी जो चाल है वो बढ़ाता है तो एक अच्छी अपसाइड की रैली हमें 19,710 और 750 तक आती हुई दिखाई देगी nifty 50 के अंदर। सो ये nifty के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स है। जो भी लेवल्स बताए हैं अपने चार्ट के ऊपर ज़रूर मार्क कीजिएगा, आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल होगा और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हैं, मैं आपको आंसर कर दूंगी। सो, अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना। वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूज़फुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.